एक इंसान जब मर जाता है तो उसका दिमाग 7 मिनिट तक जिन्दा रहता है जिसमें वह अपनी जिन्दगी की सभी यादों को एक सपने की तरह देखता है एक इंसान को अपनी जिन्दगी के अंतिम शड़ों में अफसोस होता है कि वो अपने सपने पूरे नहीं कर पाया उसने क्या-क्या गलतियां की वो क्या कुछ कर सकता था क्या कुछ बन सकता था लेकिन उसके पास रह जाता है तो सिर्फ अफसोस कोशिश करना कि आपको वार है या मंगल वार सोने के टाइम पर जागते रहते हैं जागने के समय पर नीद आती है आपको लगता है कि सारी दुनिया में हर इंसान का यही हाल हो रहा होगा तो जरा मुझे एक चीज बताईए जैसा सब सोचते हैं जैसा सब करते हैं वैसा ही सोचने और वैसा ही करने से क्या आपका भला होने वाला है लोगडाउन एक ना एक दिन खत्म हो जाएगा जिंदगी पहले जैसी हो जाएगी फिर से आपको अपनी पढ़ाई अपने एक्जाम और अपने कैरियर के बारे में सोचना पड़ेगा और तब आपको याद आएगा कि आपके पास समय था तब आपने अपने आपको दूसरों से बहतर बनाने के लिए अपने आपको डिजर्विंग बनाने के लिए कोई खास अफ़र्ट्स नहीं लगाए देखिए यदि आपको लगता है कि आप कर सकते हैं तो आप कर सकते हैं और आपको लगता है आपके लिए सोचने का टाइम भी नहीं है सबकी अपनी लाइफ है अपने सपने है और अपना स्ट्रगल है अगर आपको सबसे आगे जाना है अगर आपको अपने सपने पूरे करने है तो उसके लिए आपको डिजर्विंग बनना पड़ेगा अपने उपर काम करना अगर आपको जिन्दगी में सफल बनना है तो उन कामों को करने की आदर डाल ली पड़ेगी जो सफल लोग करते हैं और असफल लोग करने से डरते हैं दोस्तों मैं हमेशा कहता हूँ कि आज हमेशा कल से बहतर होता है क्योंकि कल कभी आता ही नहीं जो लोग कल के भरों से बैठे रहते हैं उन्हें जिन्दगी में कभी कुछ मिल पाता भी नहीं और जो हमेशा आज में मेहनत करने में विश्वास रखते हैं जिन्दगी में बहुत आगे जाते हैं क्योंकि आज कभी नहीं जाता आप मुझे एमानदारी से बताना के इन 30 दिनों में आपने अपने आपको बहतर बनाने के लिए अपने आपको सकसेस के लिए डिजर्विंग करने के लिए क्या क्या आफर्ट्स लगाए अगर आपका जवाब ना है आपने कुछ भी नहीं किया है तो अभी भी ज्यादा देर नहीं हुई है आप आज से और अभी से शुरुआत कर सकते हैं लेकन अगर आपने फिर से से कल पर डाल दिया तो मैं आपको एक बार और और याद दिला दूँ कि कल कभी आता ही नहीं अगर आप मेरी बातों को दिल से मानते हैं तो अपने कमरे में एक कागज पर बड़े बड़े अक्षरों में दो शब्द लिख लेना और रोज उन्हें उठने के बाद देखना उन पर अमल करना वो शब्द है नो एक्सक्यूज जब भी आपको कोई काम ना करने का या पढ़ ना करने का विचार मन में आए तो एक बार उस कागज पर लिखे शब्दों को जरूर देख लेना आपको बहुत सपोर्ट मिलेगा अगर मेरी बातों से सहमत है तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और मेरे इस प्रियास का हिस्सा बनिए और कुछ लोग जो जिन्दगी की परेशानियों से बहुत ज्यादा घबराते हैं रिस्क लेने से डरते हैं उनके लिए लेकर आया हूं में एक बहुती अच्छी मोटिविशनल कहानी उस कहानी की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है समय निकाल कर सुनियेगा जरूर दोस्तों सम निकालने वाली बात मैंने इसलिए कही क्योंकि अक्सर अच्छी बाते सुनने के लिए लोगों के पास समय नहीं होता ये कड़वा है लेकिन सच है आशा करता हूं कि अब से आप अपनी जिन्दी का एक भी पल बेकार नहीं